बांका मशीन के इस YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं बांका के सिक्स जीरो लेथ मशीन के बारे में। सिक्स जीरो में तीन वेरिएंट आते हैं, डेढ़ मीटर, ढाई मीटर और तीन मीटर। बांका का ये मशीन हमें क्यों परचेज करना चाहिए? सबसे पहले हम जाते हैं स्पेसिफिकेशन के लिए। बांका का spindle का नोज़ लू टाइप है। इसमें अगर आप चाहे अपना spindle bore बढ़वा सकते हैं, 80 mm की बजाय आप 100 mm तक जा सकते हैं। बांका के सभी मॉडल की वेट दूसरे मैन्युफैक्चरर के मुकाबले बहुत ज़्यादा है। मशीन के वेट को आप ज़रूर चेक करें। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बांका के लेथ मशीन की बेड पे जो कैरेज स्लाइड का मूवमेंट है उसके लिए। कैरेज ऐसा मूवमेंट वाला स्लाइड है कि मशीन के ऊपर सबसे ज़्यादा चलता है और इस कैरेज को वेयर एंड टेयर ना लगे उस वजह से उसके ऊपर turcite बी टेफ्लॉन कोटिंग लगा हुआ है। ये जो ग्रीन कलर का पार्ट आपको देख रहे हैं वो टेफ्लॉन है। यहाँ कैरेज के ऊपर टेफ्लॉन लगने की वजह से इसकी लाइफ बढ़ जाती है और दो चार साल के बाद जब भी आप टेफ्लॉन को चेंज करते हैं तब आप देखेंगे कि बेड की एक्यूरेसी को 20-30 माइक्रोन से ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं हुआ है। अदरवाइज़ आपकी बेड वेयर हो जाए तब आपको फिर से वही एक्यूरेसी मिलने का कोई चांस नहीं है। आपको जबरन मशीन को बदली करना पड़ेगा। हम बांका में हर एक मशीन के साथ quick change toolpost free देते हैं। क्या फ़र्क होता है क्विक चेंज toolpost होने से? क्या फ़र्क होता है? जो हमारा स्टैंडर्ड स्क्वायर toolpost है उसमें अगर हम एक टूल लगा हुआ है जैसे कि फेसिंग का टूल, और अगर हम उसको उसी के साथ बोरिंग करना चाहते हैं तो वो टूल चेंज करने में शायद दो तीन मिनट लग जाए, जबकि यहाँ हम स्प्लिट सेकंड का शायद दो सेकंड में टूल चेंज कर लेंगे। और फिर से जब आप वही टूल लगाएंगे, जैसे कि फेसिंग के बाद बोरिंग, बोरिंग के बाद फेसिंग, ऐसे जब आप टूल चेंज करेंगे तब उसकी रिपीटेबिलिटी 20 माइक्रॉन्स में होती है। तो आपके जॉब के रीडिंग्स भी नहीं बदलते और आप जल्दी से टूल चेंज कर पाते हैं।
बांका सिक्स ज़ीरो में पीछे के साइड में जब आप टेल स्टॉक का वर्क कर रहे हैं तो वहाँ से भी आप मशीन को रिवर्स फॉरवर्ड या बंद चालू कर सकते हैं। देखिए, बांका का सिक्स ज़ीरो मॉडल बहुत लंबा मशीन है। जब ऑपरेटर पीछे के सिरे पे काम कर रहा होता है तब उसे उस मशीन में थर्ड shaft ज़रूर चाहिए और बांका की सिक्स ज़ीरो मॉडल में ये थर्ड shaft होती है। उससे ऑपरेटर को इतना कन्वीनियंट होता है कि वो मशीन को वहीं से बंद या रिवर्स फॉरवर्ड कर सकता है। बांका की बेड में वॉल थिकनेस और उसकी बेड की hyperbolic वॉल डिज़ाइन दूसरे बेडों से बहुत अलग बनाती है। देखिए, जब लंबा मशीन को हम लेवल करते हैं तब वो अपनी स्ट्रेंथ को बनाए रखना चाहिए, वो ट्विस्ट नहीं होना चाहिए। अब दूसरे मैन्युफैक्चर के बेड को आप पाएंगे कि वो बीच में से हाफ कटे हुए होते हैं, बीच में से उसको थोड़ा मोड़ दिया होता है और वो सब ये करते हैं बेड का वेट को कम करने के लिए। तो आप बेड की वॉल डिज़ाइन ज़रूर देखें। अब बात करते हैं मेन पार्ट। मशीन का मूविंग पार्ट है वो है हेडस्टॉक। हेडस्टॉक मशीन का मूविंग पार्ट होने की वजह से हमें उसमें सालों के बाद मेंटेनेंस शुरू हो जाता है। बांका के कई मशीन आज 10 साल के बाद भी हेडस्टॉक को बिना खोले चल रहे हैं। अगर आप उस यूज़र्स को पूछेंगे तो वो बताएंगे कि उन्होंने इतने इस 10 सालों में ना कभी बेरिंग चेंज किया है, ना कभी कोई gear टूटा है। वो लोग सिर्फ और सिर्फ मशीन का हेड में ऑयल चेंज करते हैं। तो क्या है इस हेड के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ। मशीन के सभी gear तीन मॉड्यूल के हैं और अंदर spindle, spline, की जो भी चीज़ें हैं वो सभी हार्डन है। आप कोई भी मैन्युफैक्चर से मशीन का परचेज करें, ये ज़रूर चेक करें कि सिर्फ gear नहीं, उसकी spline और की सभी चीज़ें हार्डन होनी चाहिए। मशीन का एक और पार्ट इम्पोर्टेंट है जो है gear बॉक्स।
ये फीड गियर बॉक्स जो है वो वेरियस फीड देता है। बांका में वन एक्स से टेन एक्स तक, तो दस गुना ज़्यादा या दस गुना कम फीड आप उसी गियर बॉक्स से ले पाते हैं। उस वजह से अगर आपकी रफिंग कट एक मिनट में ख़त्म होती है तो आपकी फिनिश कट को ख़त्म करने के लिए आप 10 मिनट का टाइम भी चूज़ कर सकते हैं एक ही लीवर से। बहुत कन्वीनियंट, स्प्लिट सेकंड में, जल्दी से। तो ये कुछ बातें हैं। बांका की मशीन में जो टेल स्टॉक होता है, हम जानते हैं कि चौदह फुट लंबा मशीन बहुत हैवी जॉब को कैरी करता है। उसका टेल स्टॉक उतना हैवी होना चाहिए कि पूरा जॉब का वेट उठा सके। बांका की मशीन पे आप कभी पाँच टन का वेट भी डालेंगे तो उसका हेडस्टॉक तो कैरी करने के लिए कैपेबल है, लेकिन उसका टेल स्टॉक भी उस डिज़ाइन से बनाया गया है कि वो अपना वो लोड कैरी कर सकता है। जैसे कि कुछ आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ऐसा डिज़ाइन। अब हम बात करते हैं कुछ और फीचर्स के बारे में और जो बांका को दूसरे मैन्युफैक्चरों से अलग बनाता है। देखिए, ये टेल स्टॉक का क्विल है। ये टेल स्टॉक का क्विल में जब हम देखेंगे कि पीछे spindle में tang shank दिया गया है, ये बदलाव, इससे क्विल का टैंक पीछे फंस जाता है और घूमता नहीं है। ये ना घूमने की वजह से इसका टेपर सालों साल तक एक्यूरेट रहता है और आप हैवी ड्रिलिंग, बड़ा ड्रिलिंग कर पाते हैं। अब बात करते हैं लेग का वाइडनेस के लिए। कुछ मशीनों में आरपीएम ज़्यादा मिल जाते हैं, लेकिन उस मशीन का लेग का वाइडनेस कम होता है। आप जानते हैं कि हाई आरपीएम वाली मशीनों में वाइब्रेशन का इश्यू रहता है, तो हमने बांका सिक्स ज़ीरो में वाइब्रेशन कम से कम हो उस वजह से उसका लेग्स बहुत वाइड बनाया हुआ है।
यहाँ मैं दिखाता हूँ आपको बेड के बारे में। कहाँ हम लोग बांका सिक्स ज़ीरो में बेड को गैप बेड टाइप नहीं बनाते हैं। यहाँ से बेड स्ट्रेट होने की वजह से और यहाँ पे कट होने की वजह से कट बेड की बजाय स्ट्रेट बेड में ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है, वो बड़ी कट ले सकता है। ये जो पोर्शन है यहाँ से ये बेड वीक हो जाते हैं, तो हमें पसंद करना चाहिए स्ट्रेट बेड। आखिर हम मशीन लेते हैं ज़्यादा प्रोडक्शन निकालने के लिए, ऑपरेटर फ्रेंडलीनेस के लिए। आप जब नई मशीन ले रहे हैं तो ज़रूर चेक करें उसके ऑपरेटिंग लीवर्स को। दूसरे मैन्युफैक्चरर को यहाँ स्टार टाइप का Apron में लीवर होता है, इसको ऑटोमेटिक में लगाने के लिए और ऑटोमेटिक से निकालने के लिए ऑपरेटर को बहुत टाइम लगता है। ये न्यू डिज़ाइन है, इजी लीवर है। बांका सिक्स ज़ीरो में हम आपको ऐसा ही लीवर दे रहे हैं जिससे कि ऑपरेटर बहुत क्विकली अपना ऑटोमेटिक फंक्शन चला सकता है। यहाँ मैं आपको बता रहा हूँ, ये स्क्वायर toolpost है और ये है क्विक चेंज। यहाँ पे मैंने देखा है ऐसा तीन टूल, चार टूल, पांच टूल आप स्प्लिट सेकंड में बदली कर सकते हैं। ये हमारा टाइम सेविंग इक्विपमेंट है। जैसे कि मैंने सबसे पहले बताया कि बांका में लू टाइप spindle नोज है। ये जब आप बदली करते हैं, अगर आपको चक बदली करना है, यहाँ से लू टाइप spindle नोज को इजीली क्विक आप बदली कर सकते हैं और इसका टेपर भी बड़ा है, ये एक्यूरेट भी है और रिवर्स फॉरवर्ड मूवमेंट में ये कभी खुल भी नहीं सकता। ऐसा ही एक है ए टू टाइप, बट अगर आपको चक बदली करना है तो पहले ये तीन बोल्ट खोलने हैं, उसके बाद ये प्लेट में लगे हुए बोल्ट खोलने हैं, तब आप चक को उतार पाएंगे। करीबन 15 से 20 मिनट आपको लग जाएंगे, तब आप इसमें चक बदली कर पाएंगे। जबकि बांका सिक्स ज़ीरो में आप बहुत जल्दी चक बदली कर पाएंगे। तो ये थे कुछ फीचर्स जो बांका सिक्स ज़ीरो को कुछ अलग बनाता है। Thank you.